जो दीपावली में दरवाजे पे तोरण बांधा जाता है और गेंदे के फूल और आम के पत्ते से जो तोरण होता है, इसका क्या महत्व होता है?
इसका बहुत अच्छा महत्व है। देखिए, आम के पत्ते हरे होते हैं और गेंदे के फूल पीले होते हैं। पीले का मतलब होता है कि सूर्य का प्रकाश, क्योंकि प्रकाश को हम अंदर चाहते हैं और अंदर से अपने प्रकाश को बाहर जाना नहीं देना चाहते। और हरे का मतलब होता है कि जो अंधकार है उसको आम के पत्ते इसीलिए सामने की ओर होते हैं, चिकना पत्ता, और पिछला पत्ता अंदर की ओर होता है। इसका मतलब है कि जो नकारात्मक शक्ति है वो हरित भाव से शुभ का भाव लेकर, उसको क्षेम का भाव लेकर उसे रोक देता है। उसकी ऊर्जा नीचे की तरफ जो उसकी नुकीली डंडियां होती हैं वो शूल का काम करती हैं, नकारात्मक ऊर्जाओं को नष्ट करने के लिए सामर्थ्य होती हैं। आम कल्प वृक्ष के पत्ते हैं और इसमें भगवान की बड़ी सत्ता होती है, उद्भव का प्रतीक है, ये संजीवनी है और इससे हमेशा निरत ही सतत ही ऊर्जा का प्रवाह होता रहता है। उस प्रवाह की वजह से नकारात्मक शक्तियां रुक जाती हैं और हमारे जीवन में सुख में, क्योंकि पुष्प लगा होता, पुष्प मतलब मन खिला होना, हमारा मन सदैव खिला रहे अंदर और बाहर दोनों से, आने वाले भी हमें प्रसन्न करें और अंदर से सपरिवार हम प्रसन्न रहें, इसलिए तोरण लगाया जाता है।